बागवान भाइयों, देखिए मेरे हाथ में अभी ये मेमा मिस्टर एप्पल है। तो ये कब Mature होता है वो हम आपको बताएँगे। एक तो आप जो ब्रिक्स मीटर है उससे इसका शुगर कंटेंट टेस्ट कर सकते हो। और दूसरा है कि जो इसके अंदर दाना है वो अगर ब्लैक हो चुका है तब ये फुली Mature है एप्पल। आगे हम आपको इसको काट के दिखाएँगे। दोस्तों, ये है मेमा मिस्टर एप्पल वैरायटी। अब हम इसको काटने जा रहे हैं और आपको दिखाएँगे कि जो इसके अंदर सीड है वो Mature हुआ है कि नहीं हुआ है। कलर तो इसमें पूरी तरह से आ चुका है। अब बस देखना यही है कि जो इसके अंदर का सीड है वो Mature है कि नहीं है। आप ये देखिए दोस्तों, जो ये हमने अंदर से काटा है सेब तो उसका दाना अभी पूरी तरह से ब्राउन नहीं हुआ है। दाना निकालना ज़रा इसको दिखाओ। हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से इसका जो सीड है वो हाथ में निकालो इसको ना। ये तो ये देखिए बागवान भाई अभी पूरी तरह से जो ये हमारा सेब है ये Mature नहीं हुआ है, क्योंकि जो इसका सीड है अभी ब्राउन होना बाकी है। अगर मैं टेस्ट करके बताऊँ तो अभी उसमें उतना ज़्यादा टेस्ट नहीं आया है। शुगर कंटेंट है पर हल्का सा है। तो अभी मेरी एलिवेशन में टाइम है इसको Mature होने में। तो ये देखिए बागवान साथियों, आप मेवा स्टार अभी हमने काट के भी आपको दिखाया और इसका सीड भी दिखाया। तो इसमें अगर कलर की बात करें तो देखिए कलर कितना प्यारा कलर आया है और साइज़ भी इसमें काफ़ी अच्छा है। अगर हम इसके टेस्ट की बात करें तो टेस्ट इसमें थोड़ा भी हमारी एलिवेशन में दस एक दिन के बाद इसमें टेस्ट आ जाएगा। तो टेस्ट का पता हमें लगेगा जब हम इसका सीड देखेंगे और जब वो फुली ब्लैक हो जाएगा तब ये जो फ्रूट है फुली Mature है। रॉयल की अगर हम बात करें तो रॉयल में जैसे जैसे कलर आता है वैसे वैसे उसमें टेस्ट भी आता रहता है। तो जो ये हाई कलर स्टेन वैरायटी है, इसमें जो टेस्ट है वो थोड़ा लेट आता है और जो कलर है वो थोड़ा जल्दी आता है। तो जो लोग बोलते भी है कि जो जितनी भी ये लेटेस्ट वैरायटियाँ है तो कलर तो है पर टेस्ट नहीं है। तो वो लोग क्या करते हैं कि जो फ्रूट है उसे Mature नहीं होने देंगे और जो अनराइप एप्पल है उसे तोड़ देते हैं और मार्केट में ले जाके ले जाके उसे बेच देते हैं। ऐसा हमें नहीं करना चाहिए। जब तक ये Mature नहीं है, तब तक इसमें टेस्ट भी नहीं आता है। कलर के पीछे ना जाए, इसको पूरी तरह से Mature होने दे, उसके बाद फ्रूट तोड़े। और जो इसका टेस्ट है वो रॉयल ही जैसा है, बिल्कुल सेम टू सेम। अगर हम इसको टाइमली तोड़े और इसको पूरी तरह से पकने दे, अच्छे से इसमें अंदर टेस्ट आने दे, तो इस तरह से आप इसे देख सकते हैं इसके सीड्स को, तब जाके आपको आइडिया लगेगा कि जो फ्रूट है आपका Mature कितना हुआ है। तो इस वीडियो में बागवान भाइयों बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए। धन्यवाद।